सब्सक्राइब करें तो आज मैं तो आज मैं फिर आपके साथ शेयर करने वानी हूँ एक आसान सी रसेपी मूंस के रसेपी जो है यह ब्रेकफस्ट में बनाई जाती है या फिर इसे सर्फ किया जाता है आज स्नाक्स आपने टाटल देखके पैचानी लिया होगा कि मैं आज क्या बनाने वाली हूँ मूंग और पोहे से बनाई जाती है तो चलिए वगजाया नहीं करते हैं जादा और बनाते हैं ये रसेपी तो दोस्तों चलिए बनाते हैं मूंग पोहा इसे बनाने के लिए आपको लेना है दो कप बॉयल्ड मूंग इसे मैंने तीन सीटी देकर पकाया है अब इसका तड़का तयार करेंगे तो लेते हैं बड़ा सा पैन और उसमें डालेंगे हम तक्रीबन दो चमच रिफाइंड ओईल अब इसे गरम करते हैं हलका सा जैसे ही हलका सा गरम हो जाएगा इसमें हम डालेंगे आधा चोटा चमच राई अब डालेंगे इसमें कुछ करी पत्ते और ड्राई रेड चिली अगर आपके पास सुखा लाल मिर्च नहीं है तो आप हरी मिर्च का भी इस्तमाल कर सकते हैं चलिए इसमें डाल देते हैं अब डालेंगे इसमें दो कटा हुआ प्यास इसे मिक्स कर लेते हैं प्यास जो है इसे हमें ज्यादा पकाना नहीं है इसे हलका सा सॉप्ट कर लेना है ज्यादा ब्राउन ना करें बस एक दो मिनिट में ये पक जाएगा एक दो मिनिट के बाद आप देखेंगे प्यास जो है वहलका सा सॉप्ट हो गया है अब डालेंगे इसमें बॉयल्ड मूंग और इसे मिक्स कर लेते हैं अब अब डालेंगे अब गुर्ड जो है वह आपके टेस्ट पर हिसाब से कम जादा कर सकते हैं मैंने यहां पर इतना ही लिया है चलिए इसे भी मिक्स कर लेते हैं ताकि जो गुड है वह अच्छे से मुम के साथ मिक्स हो जाए इसे मिक्स करके आप वापस एक-दो मिनिट के लिए छोड़ दें एक-दो मिनिट के बाद हम इसमें डालेंगे नारियल अब यहां पर मैंने धेर सारा नारियल लिया है अगर आपको नारियल जादा पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं या फिर हलका सा नारियल डाले क्योंकि नारियल से टेस्ट काफी अच्छा आता है और डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक मूंग को पकाते वक्त मैंने अल्रेड़ी इसमें नमक का इस्तिमाल किया था तो यहां पर मैंने बहुत कम नमक डाला है सबी चीजों को अच्छे से मिला लेते हैं वापस बस हरके हाथ से मिलाएं वरना जो बॉल मूंगे वो मैश हो जाएंगे फिर खाने में मजा नहीं आएगा अब डालेंगे इसमें पतला पोहा आप जाड़ा पोहा नहीं इस्तमाल कर सकते हैं आपर आपको सर्फ लेना है पत कर लें अब एक दो मिनिट हम इसे इसी तरह से पकाएंगे तो एक दो मिनिट के बाद यह रेडी हो जाएगा आप इसे गरमा गरम सर्फ कर सकते हैं चाय के साथ मौनिंग ब्रेकपास्ट में इसे शर्फ करें या ऐसा स्नाग फी आप इसे ले सकते हैं बहुत टेस्सी लगता है इसे ज़रूर ट्राइ कीजिएगा तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको मेरे नेक्स ब्लॉक पर तब तक के लिए बाबाई